मेरा नाम है अदिति राणा और आज हम डिस्कस करेंगे कि डाक विभाग का जो शीर्ष प्रबंधन निकाय है वह कौन सा है, ठीक है, यानी कि apex management body of department of post कौन है, ठीक है। तो वो है आपका पीएसबी यानी कि Postal Service Board. इसे आप हिंदी में कहेंगे डाक सेवा बोर्ड। आप जानते हैं कि पीएसबी होता क्या है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल postoffice में अगर कोई भी डिसीजन लेना है, कोई भी बड़ा निर्णय लेना है तो उसे कौन लेता है, कौन उसे अप्रूव करता है, तो ये कार्य करता है पीएसबी यानी कि Postal Service Board. इसे आसान भाषा में समझने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है। हाल ही में जो सभी GDS बीपीएम थे उनसे पुरानी आरआईसीटी डिवाइस को वापस ले लिया गया और उसके बदले में क्या दिया गया, एंड्रॉयड मोबाइल दिए गए, ठीक है। ये एक बड़ा डिसीजन था, बड़ा डिसीजन लिया गया क्यों? क्योंकि जो एंड्रॉयड मोबाइल है उन्हें आप इजीली अपने साथ कहीं भी ले जा सकते हैं, जहाँ पे कैंप लग रहा हो अकाउंट खोल सकते हैं, जबकि जो पुरानी आरआईसीटी डिवाइस थी उसे लेके आने जाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, है ना। तो इस बात का जो भी डिसीजन है वो किसने लिया होगा, डेफिनेट सी बात है वो लिया होगा पीएसबी यानी कि Postal Service Board ने, ठीक है। अब पीएसबी में कौन-कौन रहता है ये जानना भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चलिए अब इसके बारे में बात करते हैं। PSB comprises one chairman and six members, यानी कि Postal Service Board में एक अध्यक्ष और छह सदस्य शामिल होते हैं। अब इसे हम याद कैसे रखेंगे, तो यहाँ पे देखिए एक फोटो को गौर से देखिए, यहाँ पे आपको फोटो दिखाया है एक चेयर का, यानी कि अब आप इस फोटो को देख के क्या याद करेंगे कि पीएसबी में क्या है, एक चेयरमैन है, ओके। अब नेक्स्ट इमेज को देखिए, यहाँ पे फोटो दिया है सिक्स मेंबर्स का, यानी कि छह लोग खड़े हुए हैं। तो अब आपको याद रहेगा कि पीएसबी में चेयरमैन तो एक है लेकिन मेंबर्स कितने हैं, सिक्स हैं, ठीक है। One two three four five six आपको याद रहेगा, ठीक है। अब हम ट्रिक से पूरी तरह अच्छे से याद कर चुके हैं, तो चलिए चेक करते हैं आपको कितना याद हुआ। आपको यहाँ पे सही विकल्प को चुनना है, ठीक है। अब बताइए PSB comprises two chairman and four members, क्या ये ऑप्शन सही है? नहीं है, सही नहीं है। PSB comprises four chairman and six member, ये भी गलत है। PSB comprises one chairman and six member, ये वाला सही है, ठीक है। तो अगर आप इमेज के साथ याद करेंगे तो आपको लंबे समय तक याद रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, सेक्रेटरी एज चेयरपर्सन, इसमें अध्यक्ष के रूप में सचिव कार्य करता है, ठीक है। यानी कि आपको ये भी याद रखना है कि जो पीएसबी है, ठीक है, वहाँ पे चेयरपर्सन कौन है, तो यहाँ पे चेयरपर्सन होता है सेक्रेटरी। यहाँ पे आप इमेज है सेक्रेटरी की, उसे देख के आराम से याद कर सकते हैं। चेयर की इमेज को अब आपको साथ में देखना है सेक्रेटरी की इमेज के, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, इसमें डीजी यानी कि डायरेक्टर जनरल और एडीजी यानी कि एडिशनल डायरेक्टर जनरल भी शामिल होते हैं और छह मेंबर्स होते हैं, ठीक है। इन मेंबर्स के नाम बार-बार चेंज होते रहते हैं, इसलिए हमेशा कब याद करने हैं, एग्जाम से दस पंद्रह दिन पहले ही याद करने हैं, यानी कि बिल्कुल करंट अफेयर की तरह कि रीसेंट कौन है, ठीक है।
अब देखते हैं जो छह मेंबर्स होते हैं पीएसबी में वो किस किस फील्ड से आते हैं उसे देखते हैं। Personnel planning, PLI, operations, technology and banking and equity. तो इन मेंबर से रिलेटेड भी कोई क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो हमें वो याद हो, तो इसके लिए हम एक और इमेज को अब देखेंगे, ठीक है। फर्स्टली तो इन मेंबर्स के नाम आप याद रखें, उसके लिए ट्रिक ये है कि आप ये वर्ड याद रखें P P P O T B. इसी के साथ अब ये इमेज देखते हैं और अच्छे से याद करते हैं। देखिए पी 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 से हमने याद किया पर्सनल प्लानिंग पीएलआई, ठीक है, पर्सनल प्लानिंग पीएलआई, और ओ टी बी से हमने याद किया operation technology banking and equity, ठीक है। अब क्वेश्चन किसी भी तरह से घूम के आ जाए, अब आप उसे आंसर कर पाएंगे। चलिए खुद से देखते हैं। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। दो ही पैटर्न है। टाइप वन यानी कि पहला तरीका तो ये है कि ये पूछा जाए कि बताइए इनमें से पीएसबी का मेंबर कौन है, तो वहां पे क्या होगा कि तीन तो रैंडम ऑप्शन होंगे और एक होगा वो हमें क्या होगा, मेंबर दिया होगा, तो हमें उसे सेलेक्ट करना है कि इनमें से पीएसबी का मेंबर कौन है, ठीक है। टाइप टू की बात करें यानी कि इसी क्वेश्चन को घुमा के कैसे पूछ सकता है कि इनमें से कौन पीएसबी का मेंबर नहीं है, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, तीन तो हमें मेंबर दिए जाएंगे लेकिन एक कोई ऑप्शन होगा वो हमें कहीं दूर से अलग से दे दिया जाएगा, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन आप देख चुके हैं, क्योंकि आपने इमेज के साथ याद किया तो आपको पक्का वाला याद हो गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं। अब जो पीएसबी यानी डाक सेवा बोर्ड है, इसमें दो परमानेंट इनवाइटी यानी कि स्थायी आमंत्रित व्यक्ति होते हैं। अब हम देखेंगे कि वह कौन-कौन है, तो वो है एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर, ठीक है, यानी कि अतिरिक्त सचिव और वित्त सलाहकार। आप इसे गौर से देखिए क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पीएसबी में कितने परमानेंट इनवाइटी होते हैं, ठीक है, तब आप बताओगे कितने होते हैं, तो दो बताओगे। अब अगर पूछा जाए वो दो कौन से परमानेंट इनवाइटी हैं, तो उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि वो है एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर, ठीक है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आ सकता है कि पीएसबी में कितने परमानेंट इनवाइटी होते हैं, आप बताओगे दो। कौन कौन होते हैं वो परमानेंट इनवाइटी, तो वो हैं आपके एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय में बोर्ड के लिए जो भी नेसेसरी फंक्शनल सपोर्ट यानी कि जो भी आवश्यक कार्यात्मक सहायता है वह निम्न व्यक्तियों द्वारा प्रदान की जाती है, ठीक है। यानी कि जो भी हेडक्वार्टर है वहाँ पे जो भी फंक्शनल सपोर्ट की ज़रूरत होती है उसे तीन मुख्य व्यक्ति देते हैं। अब वो तीन मुख्य व्यक्ति कौन है वो भी हम देख लेंगे। वो है आपके डिप्टी डायरेक्टर जनरल, डायरेक्टर और असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल। तो ये तीन नाम इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखने हैं, ठीक है। फंक्शनल सपोर्ट कौन देता है, तो वो देते हैं तीन लोग। कौन है वो? Deputy director general, assistant director general और डायरेक्टर, ठीक है।
यानी अब हम समझ चुके हैं कि इन तीनों के द्वारा बोर्ड के हेडक्वार्टर में आवश्यक सहायता प्रदान की जाती है। तो चलिए जब हम यहाँ तक समझ चुके हैं तो हम एक पॉइंट आगे बढ़ते हैं। पीएसबी को डायरेक्टरेट यानी निर्देशालय के सीनियर स्टाफ ऑफिसर मतलब के वरिष्ठ कर्मचारी अधिकारियों द्वारा सेक्रेटरी टू the board यानी कि बोर्ड के सचिव के रूप में सहायता प्रदान की जाती है, ठीक है। अब एक और नेक्स्ट पॉइंट है उसे भी देखते हैं। Postal service board comprises officer on deputation from civil post, यानी कि जो सेना डाक सेवा है, जो आर्मी पोस्टल सर्विस है, वहाँ के जो अधिकारी हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं postal service board में। इस वीडियो में इतना ही, अंत तक देखने के लिए शुक्रिया।